दोस्तों, हिंदु धरम एक सनातन धर्म है और चारो वेद इस धर्म के आधार स्तंब है हिंदु धर्म में कई ऐसी परमपराए तथा मान्यत्या है जिने सुन कर लोग हैरान हो जाते है लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि इस हर परमपरा के पीछे एक विध्यान है हिंदु धरम पूर्ण रूप से विध्यान पर आधारित है आज हम आपको कुछ ऐसे तथ्यों से अउगत कराएंगे जो हिंदु धरम के वैध्यानिक होने पर मोहर लगाते है हनुमान चालिसा दोस्तों हनुमान चालिसा तुलसिदाज जी ने लिखी थी जिसमें एक वाक्या आता है जूग सहस्र योजन परभानू लिल्लुताही मदुरफल जानू जिसका अर्थ है सुर्य जो जूग सहस्र योजन अंतर पे था उसे आप फल समझ बेठे दोस्तों अगर आप इस जूग सहस्र योजन अंतर को अंक में बदल दे तो ये वही अंतर है जो नासा के तरफ से सुर्य और पूत्वी के बिच बदाया गया है दूसरा तथ्या मंदिर और घर में दिया जलाना दोस्तों हिंदू किसी भी शुपकाम से पहले पूजा में वेसे ही घर में तेल का या घी का दिया जलाने से परिसर में सकारात्म कुरुजा बढ़ती है वेसे ही ये हमारे इंद्रियों की भी शक्ति बढ़ाता है दोस्तों जब भी हिंदू धर्मा के किसी भी गुरुकूल में कोई भी छात्र अगर कोई गल्दी करता था तो उसे कान पकड़ कर उठक बेठक करने की शिक्षा दी जाती थी दोस्तो असल में ये शिक्षा एक ब्रगार का योगा है जिससे बुद्धी और एकागरता में रुद्धी होती है लेसे ही यह योगा करने से नीन वी चली जाती है और विध्यार्थी पूर्ण रूप से एक ही विशे का चिंतन करने में सक्षम हो जाता है चोथा तत्या हाथ से बोजन करना दोस्तो इंदो लोग हमेशा अपने हाथ से ही बोजन करते हैं पाच्छात्य देशों में भले ही इसे निन्नक जुरुष्टी से देखा जाता हो लेकिन हाथ से बोजन करने से हम हमारे मन, बुद्धी और शरिर का एक दूसरे से सईयोग करते आच्छवा तत्या, शंकनात, हिंदो में हर पूजा से पहले और पूजा संपन्न होने के पज़्जात शंकनात किया जाता है दोस्तो, अगर विध्यान की माने तो शंक का यहदवनी जहा तक पहुचता है, वहा तक के सारे हानिकारक जिवजन्तु को समाप्त कर देता है छटवा तत्या, मूला स्थानम दोस्तो, हिंदु धर्म की जितने भी पुरातन मंदिर है, वो वेध्यानिक तोर पर बनाए हुए है इन मंदिरों में जहां मुख्य आरादे देवता की मूर्ति की स्थापना की जाती है, उस थान को मूला स्थानम कहते है अगर विध्यान की माने तो ये मुलास्थानम पृत्वी के एसे स्थानों पर है जहां पृत्वी की चुम्ब की ये शक्ति मतलब मैगनेटिक व्यवस का प्रभाव सबसे ज्यादा है जिसका फाइदा वहाँ आने वाले हर भक्तों को होता है वैसे ही यहाँ ध्यान तब या पूजा करने वाले भक्तों को उसका दस्गुना फाइदा मिलता है साथवा तत्थ्या तूलसी का पेड़ हिंदु धर्मक के लोग अपने घर के बाहर दर्वाजे के सामने तुलसी का पोधा लगाते हैं और हर सुभा उसकी पूजावी करते हैं और ये परंपरा लाखो करोड़ों वर्षों से चल रही हैं तुलसी के पोधे को आयरुवेद में सबसे उच्चस्तान दिया गया है तुलसी एक वनाऊशदी है जिसका मात्र सेवन करने से ही हमारी रोग प्रदिकारक शक्ती में रुद्धी होती है वैसे ही तुलसी सारे सामाने रोग जैसे की सर्दी, खासी, जुकाम, ताप को जड़ से मिटा देती है हिंदु धर्म में घर के सारे छोटे अपने बड़ों की चरन सपर्ष करके उनसे आशिरवाद लेते हैं इससे बच्चे अपनों से बड़ों की प्रती, प्रेम और आदर जताते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस तरह चरन सपर्ष करने से हमारी रीड की हड़ी हमेशा एक अच्छे आगार में रहती है वैसे ही दिमाग की तरफ रक्त का प्रवाव भी बढ़ जाता है, जो कि शरिर के लिए बहुत फाइदेमन होता है वैदिक मंत्र हिंदु पूजा में वैदिक मंत्रों का बार बार जाप होता है मंत्रों को जाप करना एक पुरानी विद्धी है जिसका निर्मान हिंदु धर्म में हुआ है इन मंत्रों का जाप करने से या इने सुनने से भी बहुत सारे मानसिक और शारिरिक रोगों से मुक्ति मिलती है विध्यान की माने तो इस मंत्रों का लंबे समय तक जाप करने से हम हमारे शरीर और मस्तिक्ष को पूर्ण रूप से नियंत्रित कर सकते हैं दस्वा तथ्य, तोरन, हिंदु धर्म में घरों को सजाने के लिए दर्वाजों उपर आम के या नीम के पत्तों का तोरन लगाया जाता है, जो घर को सुन्दर बनाने के साथ ही वातावरन को भी शुद्ध करता है। ग्याराववा तथ्य, हल्दी का पानी, हिंदु धर्म के लोग हर पूजा से पहले हल्दी मिश्रित जल को पूर्ण घर में या मंदिर में छिड़कते हैं, इस जल से वहा की ऑक्सिजन की मातरा में रुद्धी होती है, वैसे ही हल्दी के वज़े से हानिकारक जिव जन्तु भ और एक सकारात्मक पुर्जा का निर्मान होता है, भाराववा तथ्य, कर्न भेदन, हिंदु धर्म में बच्चे के जनम होने के बाद उसका कर्न भेदन करने का वीधी होता है, इस वीधी के अनुसर बच्चे के कान के निचले हिस्से में एक छोटा सा छेत किया जाता है, द लोग होने का खत्रा अस्ति प्रतिशत तक घड़ जाता है। 13 वात अत्य केले की पत्य हिंदूस अंस्रुति के अनुसार पूजा संपन्न होने के पच्छात अथितियों को केलों के पत्तों पर ही भोजन परोसा जाता है। इससे भोजन की तत्वों पर अच्छा असर तो पढ़ता ही है। साथ में यह पत्य भोजन के पच्छात प्रानियों को भी पेट भरने के काम आते हैं। इससे परिसर में भी कोई दुर्गंधी नहीं होती। साथ में निसर्गों को भी कोई हानी है। चोदाववा तथ्य कुमकुम बिंदी। दोस्तो, हिंदू स्थ्रिया हमेशा अपने माथे के भुरू मद्यपे कुमकुम की बिंदी लगाती है। मानशास्त्र की माने तो इस कुमकुम की बिंदी के कारण कोई भी उस स्थ्री को सम्मोहित करने में असक्षम हो जाता है यह बिंदी स्थ्री को सम्मोहित होने से बचाती है वेसे ही अध्या चक्र से सारी शरीर में उर्जा का प्रवाह करती है हिंदु धर्मा के लोग सुबह नीम और बर्गत के पेड़ की पूजा करते हैं वेसे ही उसकी प्रदक्षिना करते हैं प्रदक्षिना करने से श्वास की गती बढ़ती है और पेड़ बारा दिया गया शुद्ध वायो और ऑक्सिजन बड़ी मात्रा में शरीर के अंदर प्रवेश करता है इस कारण पूरा दिन शरीर तरोताजा महसूस करता है हिंदु धर्मा में ओम मंत्र को सबसे पवित्र माना गया है हिंदु धर्म का हर मंत्र ओम से ही शुरू होता है ओम मंत्र का उच्चार करने के तूरंद पच्चा थी हमारे रुधे की गती मंद हो जाती है और हम चमतकारी ढंग से गेरे तनाव मुक्त स्तिती में पहुच जाते है यह ओम मंत्र हिंदु धर्म की ही देन है हिंदु धर्मा में आरती और पूजा के समय गंटी और तालिया बजाई जाती है इसका अगर वैध्यानिक विशलेशन किया जाए तो आप पाएंगे कि ताली बजाते ही आपका मन, भूज और भविश्य छोड़कर वर्तमान में चल रहे उस शन पर आपकी चित्तों को ले आता है वैसे ही मेंदिर में प्रवेश करने के दोरां घंटा बजाते ही आपके मस्तिक्ष में चल रहे सारे विचार पुर्षन के लिए थम जाते है यकिन ना आए तो अगली बार गोर किजेगा ठ्रावा तथ्या ध्यान ध्यान ये हिंदु धर्म ने पूर्ण विश्व को दी हुई सबसे सुन्दर भेट है ध्यान का निर्मान हिंदु रुष्यों ने ही किया है जिसका प्रमान है एक संस्कूरुद ग्रंथ पतंजली योग सुत्र आज भी ध्यान को सिखने के लिए और समझने के लिए पतंजली योग सुत्र ग्रंथ का ही अभ्यास किया जाता है ध्यान ही है जो आत्मा को परमात्मा से मिलाता है और एक मनुष्य को परम सत्य और परम इश्वर के समय पहुच आता है और इस दीव्य विदी का निर्मान हिंदु धर्म में ही हुआ है दोस्तों यह सारे तत्य सिद्ध करते हैं कि हिंदु धर्म वेध्यानिक होने के साथ साथ ही दुनिया का सबसे पुराना धर्म है वैसे ही दोस्तो हमने बताए हुए ये तथ्य समुद्र में पड़े एक गुन की तरह है हिंदु धरम आकाश की तरह विशाल है जिसका जितना भी अब बैस किया जाए उतना कम है तो दोस्तो ये जानकर आपको कैसे लगी ये प्लीज हमें कमेंड में बताए वैसे ही आपको जो तथ्य पता है उसे हमारे साथ कमेंड में शेयर कीजिए और इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सिस्क्राइब करना मत भूलिये धन्यवाद दोस्तो